तो भाई ये जो मेरा PC है ना इसमें है i5 8 Gen Processor 8 GB का DDR4 RAM और 256 GB का NVMe SSD बहुत ही तगड़ा Configuration है बट फिर भी टाइम के साथ में ये जो PC है ना ये अपना जो performance है उसको downgrade कर रहा है यानि बहुत ही दा slow हो चुका है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे tips and trick बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपना Windows किसी भी टाइप का Windows PC का जो performance है उसको restore कर सकते हो उसका जो performance है उसको boost up कर सकते हो इसके लिए आपको कुछ tips जो है follow करने पड़ेंगे जो कि मैं आपको step by step आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो आप अगर interested हो इस topic की बारे में तो make sure इस वीडियो करने देखते रहना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe करके ही जाना तो चले इस वीडियो को start करत हैं सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि आपके पास में कोई भी टाइप का desktop या फिर laptop हो या फिर कोई भी वर्जन का Windows हो चाहे वो Windows XP हो 7 हो 8 हो 811 हो या फिर Windows 10 हो Windows 11 हो जो भी Windows version हो सारे Windows version में यह जो tips है यह काम करेगा इसके लिए आपको आपके PC के उपर में ए आप वहाँ पर क्लिक करके इस website के उपर में जा सकते हो यहाँ पर जाने के बाद में आपको simple से इस application को जो है download करना होगा और यह Microsoft का official application है कोई भी third party यह application नहीं है यह बिल्कुल official genuine application है तो इसको download करने के बाद में internet connection के साथ में आपको यह application है इसको करना होगा install install करने के खाता हूँ इसको install सबसे पहले आपको यह application है इसको open कर लेना है और open करने के बाद में आप इसका इंटरफेस है आप यहाँ पर देखो कि memory जो users है वो कितना अभी हुआ है और यहाँ पर temporary file है उसको भी आप यहाँ पर clean कर सकते हो तो यहाँ पर आपको simple से अपने boost के उपर करना होगा clean जैसे कि हमारे android phone में होता है files go के उपर में हम देशाते हैं जो temporary file है उसको अगर हम clean कर देते हैं तो हमारा जो file system है वो एक तरीके से boost हो जाएगा तो उसके अलाबा यहाँ पर और वी features है जैसे कि यहाँ पर अपना जो PC है उसका जो health है उसको check कर सकते हो यहाँ करें से तो कि हमारे देखा रहा है और यहां पर ऑपने PC का health है और यहाँ जो hydrogen है उसको ब्रीट कर सकते हो यहाँ पर टीप क्लीन है मेनेज रहा जो। लज्ज फाइल है उसको आप यहाँ पे देशे तो स्टोरेज है चेक कर सकते यहां पर do उन जो फाइल्स है उसको हम यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं तो इसको भी आप आराम से क्लीन कर सकते हो और यह तुरंत ही हो जाता है यहाँ पर आपके सामने में ही आप दे सकते हो यहाँ पर जो स्टोरेज का जो सेंस है वो भी आप यहाँ पर दे सकते हो अलग अलग तरीके से यहाँ पे बहुत सारे settings भी आपको मिल जाएंगे बाकि आपको अगर कुछ ज़्यादा छेड़ खाने नहीं चाहिए तो आप simple से अपना जो performance है यहाँ पे आप boost कर सकते हो और उसके अलाबा आपको कुछ और भी नहीं करना पड़ेगा यहाँ पे process जो management है वो भी यहाँ पे आप दे सकते हो कि जो Microsoft Edge है यहाँ पे जो सारे application है उसको आप यहाँ पे जो force stop है वो भी कर सकते हो तो यहाँ पे बहुत सारे settings है और इन settings के मदद से आप अपना जो PC का जो performance है उसको वाफा से restore कर सकते हो तो यही है गाइस वो application जहाँ से कि आप अपने PC का जो performance है उसको boost up कर सकते हो तो गाइस उमीद आपको यह जो वीडियो है यह पसंद आया होगा फिर भी कोई भी सवाल यह फिर सुझाब है इस topic से regarding तो make sure इस वीडियो के comment section में आप हमें पूछ सेकते हो इसी के बार में कोई भी और tips and trick चाहते हो वीडियो चाहते हो तो भी आप comment section में बता सकते हो सजासन दे सकते हो मिलते हैं के लिए किसे interesting साब वीडियो में है तब तक के लिए thank you for watching guys thank you